Hey coders, Rajneesh Kumar this side from Pepcoding and आज की वीडियो के अंदर हम प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं बोर्ड पाथ। ये बोर्ड पाथ का Follow Up Question है। तो पिछली प्रॉब्लम जब हमने सॉल्व करी थी उसके अंदर बोर्ड पाथ को हमने ना नॉर्मल तरीके से सॉल्व करा था। इसमें डाइस था आपके पास एक से लेकर छः, उसके अंदर वैल्यू थी, तो जंप थे बेसिकली वो। बट इस वाले क्वेश्चन के अंदर आपको एक एरे मिलेगा और उस एरे के अंदर जंप अवेलेबल होगा, ठीक। और हम उसी जंप के अकॉर्डिंग जंप कर करके मुझे एक एंडिंग पॉइंट पे पहुंचना होगा। सो अगर आपने वो बोर्ड पाथ वाला प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करा तो उसको कर लो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। उसके चार पार्ट थे, चारों देख लेना, ठीक है। तो इस वाले पार्ट के अंदर हम जंप वाले एरे से इसको सॉल्व करेंगे। तो फटाफट देखते हैं और फिर इसको सॉल्व करते हैं। अब देखो क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है। ये आपके पास एक स्ट्रेट लाइन है, zero one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve और थर्टीन। थर्टीन थर्टीन जैसा नहीं दिख रहा, थर्टीन। चलिए अब यहाँ पर है आपके पास स्टार्टिंग पॉइंट ज़ीरो और एंडिंग पॉइंट हो गया आपके पास थर्टीन। अब मैं ना आपको एक एरे देता हूँ। ये एरे क्या है, मेरा एक जंप का एरे है। ये एरे कितना भी हो सकता है, तो ये यूज़र डिपेंडेंट एरे होगा। इसके अंदर वैल्यू पड़ी है टू पड़ी है, आ, फिर फाइव है, सेवन है, ठीक, और एट है। ये मेरे पास Jumps अवेलेबल है। अब ना मैं इन्हीं में से कोई जंप ले सकता हूँ। बेसिकली ना मेरे पास चार फेस का डाइस अवेलेबल है, एक चार फेस का डाइस अवेलेबल है। जब मैं उस डाइस को थ्रो करता हूँ तो कभी टू आएगा, कभी फाइव आएगा, कभी सेवन आएगा, कभी एट आएगा। तो आप इसको ऐसे समझ लो। जहाँ पहले डाइस के ऊपर वैल्यू पड़ी थी one two three four five six, अब डाइस पे वैल्यू पड़ी है two five seven eight. For better understanding छः फेस का बना लेते हैं। uh, यहाँ पे नाइन रख लेते हैं और यहाँ पे थर्टीन रख लेते हैं या इलेवन रख लेते हैं, ठीक। तो छः फेस का डाइस है। कभी आप डाइस थ्रो करते हो तो आपको टू मिलता है, कभी फाइव मिलता है, कभी सेवन, कभी एट, कभी नाइन, कभी इलेवन। तो I think आप समझ में आपको आ चुका है उसको सॉल्व कैसे करना है, because पिछली प्रॉब्लम बिल्कुल इसके जैसी ही थी। तो अब मैं जब कॉल लगाऊंगा तो बेटर, चलो रख लेते हैं नाइन इलेवन को भी रख लेते हैं। एंड हम इसको कॉल लगाते टाइम कैसे करेंगे, मैं, मैं ज़ीरो पर हूँ, मैंने ज़ीरो से पहली कॉल लगाई टू की। जैसे ही मैं टू पे कॉल लगाता हूँ मैं बोलूँगा यार मैं टू तक तो पहुँच गया, दो से लेकर थर्टीन तक तुम पहुँच जाओ और मुझे सारे रास्ते बता दो कितने आएंगे। फिर मैंने फाइव की जंप ली क्योंकि मुझे जंप अवेलेबल है फाइव की। तो जैसे ही मैंने फाइव की जंप ली मैं कहाँ पहुँचता हूँ, फिफ्थ इंडेक्स पे। फिर मैं सेवन की जंप लेता हूँ, मैं कहाँ पहुँचता हूँ, सेवन्थ इंडेक्स पे। अब मैं एट पे जाता हूँ, मैं एट इंडेक्स पे पहुँच गया और मैंने फिर नाइन की जंप ली, नाइन्थ इंडेक्स पे पहुँच गया और उसके बाद इलेवन की जंप ली और मैं इलेवन इंडेक्स पे पहुँच गया। इलेवन से लेकर थर्टीन तक ये बता देगा कैसे जाना है।
अब आप इलेवन पर हो, अब इलेवन से जंप कैसे जा सकती है? या तो आप दो की जंप ले सकते हो, दो की जंप लोगे तो आप कहाँ पहुँच जाओगे, थर्टीन पे। मैं फाइव की जंप ले सकता हूँ यहाँ से? नहीं ले सकता। अगर मैं फाइव की जंप नहीं ले सकता हूँ तो मैं सेवन की भी नहीं ले पाऊँगा, एट की भी नहीं ले सकता, नाइन की भी नहीं ले सकता, इलेवन की भी नहीं ले सकता। तो पता है इसके लिए ना इस एरे का सॉर्टेड होना बहुत ज़रूरी है। अगर ये एरे सॉर्टेड होगा तो एक बहुत अच्छी चीज़ हो जाएगी। अगर मान लो एरे सॉर्टेड नहीं होता तो कुछ ऐसा हो सकता था फाइव टू सेवन, तो पाँच की जंप नहीं ले पाया बट मैं दो की तो जंप ले सकता था ना। बट इस एरे को सॉर्टेड रखने से फ़ायदा क्या हुआ, अगर मैं दो की जंप नहीं ले सकता हूँ तो गारंटीड मैं पाँच की जंप भी नहीं ले सकता हूँ। तो इसलिए मैं एरे को क्या करूँगा, अगर ये अनसॉर्टेड एरे मुझे अवेलेबल होगा तो पहले इस एरे को करेंगे हम सॉर्ट। सॉर्ट करने के बाद मैं आगे इस क्वेश्चन को आगे प्रोसीड करूँगा। तो करेंगे कैसे ये देखते हैं, हल्का हल्का कोड के अंदर भी नज़र मारते हैं। अभी के लिए फेथ क्या है भाई, दो से लेकर आगे तक के सारे आंसर मिल जाएंगे। और मैं मान के चल रहा हूँ कि मैंने अपने एरे को सॉर्ट कर लिया है, तो थोड़ा सा ना, थोड़ा सा और इसको ड्राई रन कर लेते हैं। अब यहाँ से मुझे टोटल दो से लेकर तेरह तक जाने के सारे रास्ते मिल जाएंगे, जितने भी अवेलेबल हैं सारे के सारे मिल जाएंगे। बट फिर भी मैं यहाँ से कॉल लगाता हूँ। मैंने दोबारा दो की जंप ली तो मैं पहुँचता हूँ चार पे, फिर मैं पाँच की जंप लेता हूँ तो मैं पहुँचूँगा सेवन पे, फिर मैं सेवन की जंप लेता हूँ तो मैं पहुँचूँगा नाइन पे, फिर मैं एट की जंप लेता हूँ तो मैं पहुँचता हूँ टेन पे, फिर मैंने नाइन की जंप ली तो मैं पहुँचता हूँ इलेवन पे, और फिर अगर मैं यहाँ से इलेवन की जंप लेता हूँ तो मैं डायरेक्ट पहुँच जाता हूँ थर्टीन पे, और थर्टीन से तो मुझे आंसर मिला है। फिर मैंने उस वाली प्रॉब्लम में भी आपको समझाया था, थर्टीन पे मैं पहुँचा तो वहाँ से रिटर्न वन करूँगा। मैं वन किसके नाम का करूँगा, बोलूँगा अरे मुझे ना एक पाथ मिला है, इस खुशी में मैं वहाँ से वन लेकर आया हूँ। वो वन इस बात का आइडेंटिफिकेशन मार्क है कि मुझे एक पाथ मिला था, मुझे एक वैलिड पाथ मिला था सोर्स से डेस्टिनेशन तक पहुँचने का। ठीक है, आगे ना यही प्रॉब्लम मॉडिफाई होकर टू डी में कन्वर्ट हो जाएगी, जिसको कहते हैं मेज पाथ। आगे आएगी प्रॉब्लम तब उसको सॉल्व करेंगे। अभी के लिए देखो उसको कैसे करने वाले हैं, अभी के लिए देखते हैं इसको कैसे करना है। तो बोर्ड पाथ विद जंप है, मुझे स्टार्टिंग पॉइंट अवेलेबल होगा, मुझे एंडिंग पॉइंट अवेलेबल होगा, और मुझे एक वेक्टर अवेलेबल होगा किसका, जंप्स का, और एक वेक्टर मुझे अवेलेबल होगा किसके लिए, डीपी के लिए। अब मैं इधर आता हूँ। अच्छा ये तो हमें एक बेस फंक्शन भी तो चाहिए, यहाँ से ये सारी चीज़ें हटा लेते हैं, मीमो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे वेक्टर ऑफ इंट जम्प्स नाम का एक एरे बना लेता हूँ। जैसे मैंने डाल दिया दो पाँच पाँच दो सात नौ आठ इलेवन। तो ये अनसॉर्टेड तरीके से मैंने इसके अंदर एरे पुट कर लिया। पहले इसको सॉर्ट कर लेते हैं। सॉर्ट कैसे करेंगे हम? सॉर्ट करने का तरीका होता है सॉर्ट जम्प्स। ध्यान देना ये मुझे यूज़र देगा, वो तो मैंने बस आपको समझाने के लिए यहाँ पे इसको ऐसा इनपुट लेके दिखा रहा हूँ आपको। जम्प्स डॉट एंड तक इसको कर लो सॉर्ट। अब क्योंकि मैं इसको सॉर्ट करने जा रहा हूँ तो मुझे यहाँ पर एल्गोरिथम्स या एल्गोरिथम होता है, एल्गोरिथम्स होता है, ये मुझे रखना चाहिए। अब देखते हैं यहाँ पर हम मीमो वाली चीज़। मीमो वाली चीज़ कैसे होगी? अब आपका स्टार्टिंग पॉइंट आपको पता है, एंडिंग पॉइंट आपको पता है, जम्प्स है हमारे पास, डीपी है मेरे पास। तो मैं यहाँ पे क्या क्या करने वाला हूँ, सबसे पहले जब तक starting point equal to ending point के बराबर होता है, जब स्टार्टिंग पॉइंट मेरा एंडिंग पॉइंट के बराबर हो जाएगा तो मुझे आंसर मिलेगा, राइट। तो यहाँ से मैं करूँगा DP of starting point equal to return one कर देंगे, रिटर्न वन। फॉर लूप चलाया, int jump equal to, basically index है ये, आई इक्वल टू ज़ीरो से लेकर, इनफैक्ट इसको ऐसे लिखे थे, jump equal to jumps if starting point plus jump, जब तक लेस देन या इक्वल है एंडिंग पॉइंट के तब तक के लिए आप लूप चलाते रहो, एल्स स्टेटमेंट हो जाएगी हमारी ब्रेक। ठीक है, मतलब कि अगर मेरा स्टार्टिंग पॉइंट प्लस जंप, क्योंकि मैंने एरे को सॉर्ट कर लिया, तो अगर मान लेते हैं मेरे पास जो वैल्यू पड़ी थी वो पड़ी थी कुछ इस तरीके से टू फाइव सेवन। अगर मैं फिफ्थ वाली जंप नहीं ले पा रहा हूँ ना तो ऑफकोर्स मैं सेवन की जंप नहीं ले सकता, एट की नहीं ले सकता, नाइन की नहीं ले सकता, इलेवन की भी नहीं ले सकता हूँ। बिकॉज अगर मान लो मेरी पोजीशन है उस समय नाइन, नाइन प्लस फाइव मेरे लिए इनवैलिड है। अगर मेरे लिए नाइन प्लस फाइव इनवैलिड है तो ऑफकोर्स अगली जो वैल्यू होगी हमारे पास दैट इज़ जस्ट मिनट, अगर नाइन प्लस फाइव मेरे लिए इनवैलिड है तो नाइन प्लस सेवन इनवैलिड हो जाएगा, नाइन प्लस एट मेरे लिए इनवैलिड हो जाएगा, नाइन प्लस नाइन इनवैलिड हो जाएगा, नाइन प्लस इलेवन भी इनवैलिड हो जाएगा मेरे लिए। तो अगर नाइन प्लस फाइव इनवैलिड हो गया तो इनके लिए चेक भी क्यों करना है, क्योंकि मेरा एरे सॉर्टेड है तो वहाँ पे आगे जो जंप आने वाले हैं उससे बड़े जंप ही आएंगे, वो सारे के सारे मेरे लिए क्या हो गए, इनवैलिड हो गए। ओके, तो इधर आते हैं। अब क्योंकि जंप मेरा वैलिड है तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर D P of, D P of starting point plus equal to starting point plus equal प्लस इक्वल तो नहीं रखना चाहिए, मुझे यहाँ पे क्या कर लेना चाहिए, count equal to zero, count plus board path with jump memo, इसमें starting point plus jump equal to starting point plus jump, ending point same रहेगा, जंप सेम रहेंगे और डीपी ऐसी का ऐसी रहेगा। रिटर्न कर देंगे इधर हम DP of starting point equal to count, और मैं यहाँ पे लगा दूंगा एक बेस केस। बेस केस क्या होगा मेरे लिए, मेरे लिए बेस केस हो जाएगा कि अगर मेरा DP of starting point not equal to zero है तो रिटर्न कर दो डीपी ऑफ स्टार्टिंग पॉइंट, वहाँ से डीपी ऑफ स्टार्टिंग पॉइंट को कर दो रिटर्न। तो बिल्कुल सेम वही हमने कैटेगरी लगाई है, बस फ़र्क इतना है कि अब मैं डाइसिस के ऊपर मूव ना करते हुए, बेसिकली आप इसको ऐसे समझ लो, जो पिछली प्रॉब्लम थी, बिकॉज पिछली प्रॉब्लम से बहुत ज़्यादा लिंक्ड है, वहाँ पे ऐसा मान लो कि आपके पास एरे है और एरे के अंदर आपके पास डाइस की वैल्यू पड़ी थी, तो वहाँ पे मैं लूप चला रहा था वन से लेकर सिक्स का। अब ये मान लो कि मुझे उस वैल्यू को ना एरे से एक्सट्रैक्ट करना था, मैंने एरे से एक्सट्रैक्ट करना स्टार्ट कर दिया और यहाँ पे वो जंप लगा दिया, ठीक, और जंप वाले एरे को यूज़ कर लिया, बाकी सब कुछ तो सेम ही है। तो ये बिल्कुल हमें करेक्ट आंसर निकाल के देगा। तो एक बार चला के देखें इसे, बिगिन हो गया, P I of D P इसकी वैल्यू हो जाएगी इधर int n is equal to jumps dot size n comma zero, और इधर अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, वाइट तो नहीं है मेरा, इंट है, और मेरे लिए मेरा int answer equal to answer equal to jump memo, starting point है मेरे लिए zero, starting point comma ending point comma jumps comma D P. एक बार देख लेते हैं, ये गलत लिखा हुआ है, starting point equal to zero और एंडिंग पॉइंट इक्वल टू हो जाएगा मेरे लिए और कोई वैल्यू जैसे कि फोर्टीन रख लिया, तो मुझे डीपी कितना बनाना चाहिए, डीपी मुझे बनाना चाहिए एंडिंग पॉइंट प्लस वन का।
बाकी सब कुछ सेम है। एंडिंग पॉइंट प्लस वन की डीपी क्यों बनाई है, ये देखो, क्योंकि जो मेरा ट्री डायग्राम है ना उसके अंदर कभी भी मैं एंडिंग पॉइंट को एक्सीड नहीं करूँगा। जैसे कि मेरा एंडिंग पॉइंट थर्टीन है, मैं थर्टीन को एक्सीड नहीं करूँगा, तो मेरी मिनिमम पॉसिबल वैल्यू आएगी जीरो, मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू जाएगी मेरे लिए थर्टीन। इन सब का ऐसा इंडेक्स यूज़ करने के लिए मुझे थर्टीन प्लस वन साइज़ का डीपी बनाना पड़ेगा। बाकी सब कुछ सेम है, तो बिल्कुल सेम प्रॉब्लम थी। अब इसी को मैं टेबुलेशन में अगली वीडियो में कन्वर्ट करके दिखाऊंगा आपको, जिसके अंदर हम पहले ऑब्जर्वेशन करेंगे फिर टेबुलेशन करेंगे। तो अभी हमने क्या करा, वो अपने स्टेप्स गिने जो छः स्टेप्स थे हमारे। मैंने फेथ बना लिया था, रिकर्सिव ट्री बना लिया था, रिकर्सिव कोड कर दिया था। अगली वीडियो के अंदर ऑब्जर्वेशन और टेबुलेशन करेंगे, ऑप्टिमाइजेशन नहीं करेंगे इस वीडियो के अंदर, मतलब इस वाले क्वेश्चन का, क्योंकि इस वाले क्वेश्चन का ऑप्टिमाइजेशन कोई सेंस नहीं बनता, ज़रूरी नहीं होता ये स्टेप हर बार, इतने स्टेप ज़रूरी होते हैं हमारे लिए। ठीक है, अगला पार्ट देखेंगे, पहले इसको रन करके देखते हैं। रन करके देख लें एक बार। तो रन करते हैं इसको G plus plus G zero zero seven O out and and dot slash out output dot T X T. Algorithms नहीं, सिर्फ एल्गोरिथम है। अब इसको चला के देखते हैं, और हाँ आंसर भी तो प्रिंट करना है, सी आउट एंड एल। ठीक है जी, टोटल हमारे बीस आंसर आते हैं, टोटल बीस पॉसिबल आंसर आ गया हमारे पास। Starting point, ending point, jumps हो गया, सॉर्ट करा, डीपी बनाया, और टोटल हमारे बीस पॉसिबल आंसर आते हैं। सही है, ठीक है। अच्छा, इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी देखें कितनी जाएगी हमारी। इन प्रॉब्लम्स के अंदर ना टाइम कॉम्प्लेक्सिटी पता है कैसे निकाली जाती है, बट टाइम कॉम्प्लेक्सिटी पे डिस्कस कर लेते हैं। इन प्रॉब्लम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी डिपेंडेंट होती है, जैसे मैं कॉल कैसे लगा रहा हूँ, मेरी जो डायग्राम है ना किस तरीके से हमारा रिड्यूस हो रहा है। एन की वैल्यू क्या है मेरी, एंडिंग पॉइंट, एंडिंग पॉइंट को मैं रिड्यूस कर रहा हूँ हर बार, राइट। सो कभी जंप के ऊपर डिपेंडेंट है, जंप के ऊपर डिपेंडेंट कैसे है, कभी मेरा एन माइनस टू की कॉल लगती है, कभी मेरे पास एन माइनस फाइव की कॉल लगती है, कभी एन माइनस सेवन की कॉल लगती है, कभी मेरे पास एन माइनस एट की कॉल लगती है, कभी मेरे पास एन माइनस नाइन की कॉल लगती है, और कभी मेरे पास एन माइनस इलेवन की कॉल लगती है। तो टोटल कितना हो गया ये? मेरे लिए सबसे वर्स्ट केस सिनेरियो क्या होगा, मेरे लिए सबसे वर्स्ट केस सिनेरियो वो होगा जिसके अंदर ये सारे टाइम, ये सारे टाइम क्या हो जाएंगे, बिल्कुल रिड्यूस, मतलब जिसके अंदर ना सबसे छोटे छोटे जंप लूँगा मैं, उसके अंदर मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। यानी कि ये जो टी एन की वैल्यू होगी ना, मैं ऐसा कह सकता हूँ कि टी एन की वैल्यू किससे छोटी रहने वाली है, अगर मैं इन सबको मान लूँ ये दो दो के स्टेप लेकर आगे चल रहे हैं, तो इन सबको समेशन कर लो, कितना समेशन आएगा, एक दो तीन चार पाँच छः, सिक्स। ये सिक्स क्यों आया, क्योंकि मेरा एरे का साइज़ कितना था, सिक्स था, यानी कि मुझे क्या लिखना चाहिए यहाँ पर, एन लिखना चाहिए। तो यहाँ पे मुझे लिख लेना चाहिए एन। अब आगे अगर मैं टी एन माइनस टू की वैल्यू निकालना चाहता हूँ तो आंसर कितना आएगा, एन ऑफ, ये तो मेरा एन क्या हो गया, लेंथ हो गया बेसिकली, ये ये वाला एन नहीं है, ये है मेरे लिए लेंथ, इसको मुझे लिखना चाहिए लेंथ एल, इसको लिखना चाहिए L, T of N minus four. अगर मैं T of N minus four की वैल्यू निकालूंगा तो आंसर कितना आएगा, T of N minus six, और ये ऐसे चलता चला जाएगा। तो एक दिन क्या होगा, ये टी कितना बन जाएगा हमारा, एक दिन ही हो जाएगा टू, जिस दिन इसकी वैल्यू हो जाएगी L less than equal to T of zero. अब जरा देखो, इसको एल से मल्टीप्लाई करो तो ये एल स्क्वायर, इसको एल स्क्वायर से मल्टीप्लाई करोगे तो एल क्यूब, ऐसे करते करते इसको एल ऑफ के से मल्टीप्लाई करना होगा, जिससे ये L of K plus one बन जाएगा, राइट। अब देखो कितनी कॉम्प्लेक्सिटी होगी इसकी, इन सबको काटने के बाद ये इससे कट गया, ये इससे कट गया, ये इससे कट गया, ये इससे कट जाएगा, ये इससे कट जाएगा, तो टोटल इन सबको समेशन करेंगे। लेफ्ट हैंड साइड पर अगर मैं सबको समेशन करूँगा तो मुझे मिलेगा T of N less than equal to, right hand side पे सबको समेशन करा तो मुझे मिला L of K plus one T of zero, right. तो मेरी जो कॉम्प्लेक्सिटी हो गई टी एन की, वो कितनी आ रही है, वो आ रही है ओ, टी ऑफ ज़ीरो तो मेरा ओ वन होता है, कितनी आ रही है, L of K plus one. अब मुद्दा ये है कि के की वैल्यू कितनी है। अब देखो के की वैल्यू कितनी होगी, के होगा इस एरे, मतलब इस एंडिंग पॉइंट को ज़ीरो बनने में कितना टाइम लगा, राइट, एंडिंग पॉइंट को ज़ीरो बनने में कितना टाइम लगा, यही तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी। तो ज़ीरो बनने में या फिर यूँ कह लो, हाँ ज़ीरो बनने में कितना टाइम लगा, तो एंडिंग पॉइंट की वैल्यू थी फोर्टीन, मैंने फोर्टीन से दो कम करा तो हुआ कितना, बारह, फिर दो कम करूँगा तो दस, फिर दो कम करूँगा तो आठ, छः, चार, दो, ज़ीरो। कितने स्टेप लगेंगे, fourteen divide by two, seven steps लगेंगे। तो पता है इसको कैसे लिखना चाहिए मैथमेटिकली, मुझे इसको इस तरीके से लिखना चाहिए, T of N is less than equal to O of length of length of N divide by min element. ये इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आएगी। तो ये इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आएगी T of N is equal to length raise to power, मतलब जितनी भी लेंथ है, तो लेंथ कितनी है मेरे एरे की, वो length raise to power N क्या था मेरे लिए, एंडिंग पॉइंट, यानी मेरा एंडिंग पॉइंट क्या हुआ। तो इसको मैं और अच्छे से लिखना चाहूँ तो इसको वैसे एन ही लिख रहे हैं हम इसको, एंडिंग पॉइंट मेरे लिए यहाँ पर एन के बराबर होगा।
तो ये कितना हो गया, टी ऑफ एन एन, तो ये हो जाएगा N divide by min element. मेरे पूरे एरे के अंदर सबसे मिनिमम एलिमेंट कौन सा था, उतनी कॉम्प्लेक्सिटी होगी वर्स्ट केस सिनेरियो के अंदर। इससे वर्स्ट कुछ नहीं हो सकता, इससे वर्स्ट कुछ नहीं हो पाएगा, ठीक है। बेस्ट केस सिनेरियो क्या होगा, टी एन हो जाएगा हमारे लिए, ये तो मेरा हो गया वर्स्ट केस। अगर मैं इसका बेस्ट केस निकालना चाहूँ, मेरे लिए सबसे अच्छी बात क्या होगी, मैं बड़े बड़े जंप लूँ, ठीक है। तो इसका बेस्ट केस क्या हो जाएगा, T of N is less than equal to O of L N raise to power max element, ये इसका हो जाएगा बेस्ट केस, ये इतनी इसकी कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी, ठीक है। तो मुझे मेरा वर्स्ट केस ही पता लग गया और बेस्ट केस ही पता लग गया, ये मेरी फाइनल कॉम्प्लेक्सिटी होती है। तो कॉम्प्लेक्सिटी हमने देख ली, अब इसको हम आगे जाके दोबारा सॉल्व करेंगे किससे, टेबुलेशन मेथड से। अब बात करते हैं थोड़ी इन जनरल। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो पहले वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने इससे रिलेटेड इसका कोड भी डाल दिया है, तो आपको कोड मिल जाएगा, ठीक। और ये वीडियो जिसके ऊपर डिपेंडेंट होगी वो सारी वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। और कमेंट करके बताओ यार वीडियो कैसी लग रही है, क्योंकि तुम बताओगे नहीं तो मुझे पता नहीं चलेगा, तो वो ज़रूरी है। तो मुझे कमेंट के अंदर बताया करो कि वीडियो आपको पसंद आ रही है, नहीं आ रही, या क्या इंप्रूवमेंट है, ठीक है। क्योंकि जैसे तुम मुझे फीडबैक दोगे मैं वैसी वीडियो को इम्प्रूव कर पाऊँगा, ठीक। तो मैं तो अपनी तरफ से बेस्ट बना रहा हूँ, अपनी तरफ से जितना बेस्ट कर सकता हूँ उतना बेस्ट कर रहा हूँ, बट आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपके फीडबैक पे ही सब कुछ डिपेंडेंट है, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।